तो अभी तक हमने जो टॉपिक पढ़े उसमें हमने पढ़ लिया क्या क्या चीज़ें। अभी जो रिसेंट हमने पढ़ा है वो है अर्थ का इंटीरियर के बारे में, क्रस्ट, मेंटल एंड कोर के तीनों के बारे में हमने पढ़ा। नेक्स्ट आ जाता है आपके पास वोल्केनोज एंड वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स, ठीक है। जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका वोल्केनोज है। तो वोल्केनोज क्या होता है? वोल्केनोज, वोल्केनोज आपने देखा होगा कि हमने पढ़ते हैं इसको ज्वालामुखी कहते हैं, ठीक है। जो क्या होता है कि कहीं पर किसी माउंटेन के फटने माउंटेन के फटने से बहुत सारा हॉट मटेरियल इजेक्ट होता है उसके अंदर से, जो कि बहुत तबाही करता है उसके आसपास के सभी रीजन के अंदर। तो एक्चुअल में ये वोल्केनो होता है कि इसके बारे में हम देखते हैं आज। तो वोल्केनो को हम क्या डिफाइन करते हैं? और volcano on earth is a vent. Vent होता है कोई सुराख या फिशर, या कोई फिशर को भी हम सुराख ही कहते हैं। जैसे हमारे पास कोई स्मॉलर पोर्शन कहीं कोई चीज़ का कोई छोटा सा चीज़ टुकड़ा टूटा हुआ ऑन द प्लैनेट्स क्रस्ट, ठीक है, क्रस्ट के ऊपर फिशर है कहाँ पर, वेंट सुराख जो है कहाँ पर, अर्थ की क्रस्ट के ऊपर, थ्रू विच लावा, ठीक है, द मोल्टन मटेरियल को हम लावा कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ऐश, ठीक, रॉक एंड गैसेस इरप्ट, इरप्ट होती हैं ये सब चीज़ें उस सुराख से जो कि अर्थ क्रस्ट में है। अब volcano is a mountain, volcano है क्या, mountain found by the accumulation of this eruptive product. तो वोल्केनो क्या है, एक माउंटेन है जो इन सभी चीज़ों के ऐसे मिलकर बना है और एक सुराख से जब वो सारी चीज़ें बाहर आती हैं उसको हम कहते हैं, ठीक है, लावा जो या वोल्केनो जब वो निकलता है जो उस मटेरियल को लावा कहते हैं, और वो जो पूरे का पूरा इसको हमने कहा वोल्केनो, ठीक है। अब हम देखते हैं कि वोल्केनो ये सब यहाँ पे आप देख सकते हो, समझ सकते हो कि ये पूरे का पूरा देख लीजिए आप, ये वोल्केनो है और ये मटेरियल इसके अंदर से निकल रहा है, जो इसके ऊपर ही बह रहा है ये लावा होगा, ठीक है। ये ये जो पूरा ये पूरा जो कहलाएगा ये वोल्केनो है, मटेरियल जो निकल रहा है वो लावा है आपके पास। फिर ऐसे ही हमारे पास आ जाता है नेक्स्ट चीज़ क्या आ जाएगी, हम देखते हैं वोल्केनोज एंड वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स के इसी वोल्केनोज के साथ तो एक्सप्लेन किया हुआ यहाँ पे। पहला क्या है, the layer below the solid crust is mantle. Earth की पहले लेयर आपने देखी क्रस्ट, ठीक है, उसके बाद ही मेंटल, ठीक है, और उसके अंदर डेंसिटी हाई थी, क्रस्ट से ज़्यादा डेंसिटी थी उसकी, ठीक। अब उसमें क्या हुआ, मेंटल के अंदर एक लेयर थी जिसको हमने कहा एस्थेनोस्फीयर, ठीक है, आपको हमने समझाया था एस्थेनोस्फीयर क्या होता है, ठीक है, और उस वीकर लेयर थी वो। It is from this that the molten rock material find their way. अब इतना सारा मटेरियल नीचे टेम्परेचर हाई है तो उससे बहुत सारा मटेरियल जो है वो पिघल जाता है, ठीक है, कुछ मोल्ट। अब उसमें क्या हुआ कि इस एस्थेनोस्फीयर से उसको रास्ता मिल जाता है क्रस्ट में आने का। क्रस्ट में जैसे आए, क्रस्ट में फिशर देखा, कोई सुराख देखा, वहाँ से बाहर निकलना हो जा, बाहर निकलना हो जाता है। तो वही रहा, the material in the upper mantle portion is called magma. Upper mantle portion में उसको कहा जाता है मैग्मा, ठीक है। और जब ये क्रस्ट की तरफ मूव करता है या सरफेस पर पहुंचता है तब उसको कहा जाता है लावा, ठीक है। इनसाइड द अर्थ जब रहेगा वो मैग्मा कहलाएगा, जब आउटसाइड द सरफेस आ गया वो लावा कहलाएगा आपके पास, ठीक है।
ठीक, बात समझने वाली है, दो पॉइंट जो है देख लेना आप, ठीक है। इनसाइड द अर्थ जब अपर मेंटल में है तो मैग्मा है, जब वो क्रस्ट सरफेस पर आ गया तो वो लावा कहलाएगा। नेक्स्ट क्या है, the material that reaches the ground includes lava flows, pyroclastic material, debris, volcanic bombs, ash and dust and gases such as nitrogen compound. अभी अलग अलग मटेरियल जो उसके अंदर से निकल रहे हैं, डेब्रिस जैसे मटेरियल, वोल्केनिक बॉम्ब्स, वोल्केनिक उसकी डस्ट हो गई, गैसेस हो गई, नाइट्रोजन कंपाउंड, यानी जो मटेरियल अंदर से निकलता है, ठीक है, ये उसके साथ जो निकल गया मटेरियल। फिर नेक्स्ट आ गया आपके पास क्या, on the basis of frequency. अगर हम फ्रीक्वेंसी देखें कितने बेसिस के ऊपर इसको यानी किस बेस पे निकलता है, तो तीन तरीके के आपके पास आते हैं volcanoes, active, dormant and extinct volcanoes. Active, dormant and extinct. Active कौन से हो गए, जो हमारे पास फेयरली इरप्ट होते रहे, कंटिन्यूसली इरप्टिंग होते रहे, ठीक है, यानी एकदम से एक्टिव हो, यानी एक इस साल हुआ, अगले साल हुआ, तो पाँच साल के बाद, दस साल के बाद, ऐसे जो है दो, दो साल के बाद जो है इरप्ट होता रहा, उसको हम कहते हैं एक्टिव वोल्केनो है। डॉर्मेंट क्या है, जो रिसेंटली कोई भी अकर नहीं हुआ लेकिन पहले वहाँ पे होता है, पहले वहाँ पे हुआ है लेकिन रिसेंटली पाँच दस साल के अंदर कोई भी इरप्शन नहीं हुई, उसको हम कहते हैं डॉर्मेंट वोल्केनोस। थर्ड आ जाता है एक्सटिंक्ट वो वोल्केनोस जो कि हिस्टोरिक टाइम के अंदर उसके अंदर कहीं पहले हुआ है लेकिन अब जो है उसको हम नहीं कह सकते, अब वो वहाँ पर वोल्केनोस होगा नहीं होगा वो हम नहीं कह सकते। नेक्स्ट आते हैं कॉजेज़ क्या है वोल्केनिक एक्टिविटीज़। कॉजेज़ को अगर हम देखें तो पहला मेन कॉज है आपके पास कि जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, ठीक है, यानी ऐसा सब्सटेंस जो हमारे पास इनसाइड अर्थ प्रेजेंट है वो बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करता है, ठीक है। जब उनकी डिकम्पोजिशन होती है और केमिकल रिएक्शन से वो बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करता है, ठीक है। और जब उतने ज़्यादा हीट जनरेट किया तो जितना भी अर्थ के इंटीरियर में जो मटेरियल है वो कांस्टेंट फ्लक्स में रहता है। फ्लक्स हो गया आपके पास क्या, किसी भाग दौड़ में जल्दी में रहता है या वहाँ पर एकदम हलचल में रहता है। अब वो क्या करता है, उस मटेरियल को एकदम से molten, semi molten, sometime gaseous state के अंदर कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। ये इस रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की डिकम्पोजिशन की वजह से। अब जैसे ही ये मटेरियल को इन मोल्टन, सेमी मोल्टन या फिर गैसियस को, मटेरियल को मौका मिलता है, ये उस वहाँ से निकल कर बाहर आने की कोशिश करते हैं, वीक जोन ढूंढते हैं और वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। ये बात कैसे होगी, ये चीज़ को आप कैसे समझोगे कि हमारे पास अगर एक बैलून है, हमने बैलून में से आगे से उसको बंद कर लिया है और एक सुराख कर दिया यहाँ पे, तब देखोगे इसके अंदर जितनी भी हवा होगी वो सारी इस सुराख पर जोर लगाए कि हम कब भी सुराख से सारी जो है वो बाहर निकले, इस सुराख से बहुत तेज़ी से हवा बाहर निकलती रही। तो सिमिलर प्रोसेस यहाँ पे हम समझ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा अर्थक्वेक फॉर इंस्टेंस एक्सपोज। अब अर्थक्वेक होता है जैसे, तो क्या कर देता है, जहाँ पर एक ये रीजन थी, यहाँ पर थोड़ा सा फॉल्ट था, इसको थोड़ा सा एक कमज़ोर जगह थी, इसको तोड़ दिया। तोड़ दिया तो यहाँ से हमारे पास क्या हो सकता है, इसको हो सकता है इसके अंदर से वोल्केनोज जो है वो फटना शुरू हो जाए, लावा निकलना आ जाए, ठीक है। Because of high pressure in the centre the magma and gases escape with, वहाँ पर प्रेशर हाई है तो उसकी वजह से वो ग्रेट वेलोसिटी के साथ बाहर निकलते हैं। यहाँ से आप एक बार फिर ये देख सकते हो, ये आपके पास एक वोल्केनो है। तो अब इसको हम टाइप्स पढ़ेंगे, इसको एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे, तो फिर देखते हैं इसका क्या। Thank you very.